अब अगर मैं आपसे ये सवाल करूं कि आपको कौन कौन सी एनर्जीज़ का पता है, तो आप यकीनन मुझे एक लिस्ट दे देंगे पंद्रह बीस एनर्जीज़ की। साउंड एनर्जी हुई, इलेक्ट्रिक एनर्जी हुई, या जो फॉसल फ्यूल के बारे में हमने बताया ना कि जो हीट एनर्जी हुई या न्यूक्लियर एनर्जी हुई, जितनी भी सारी चीज़ें ना, बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो कि आप एक बड़ी सारी लिस्ट बना सकते हैं कि उसमें कौन कौन सी एनर्जी है। तो उसको उस एनर्जी, अब साउंड एनर्जी जैसे है, साउंड एनर्जी क्यों है एनर्जी? साउंड एनर्जी इस वजह से है कि उसकी वजह से जो एयर पार्टिकल है ना वो वाइब्रेट करते रहते हैं। जैसे वो आपके कान में जब लगती है ना आवाज़, तो वो इस वजह से लगती है कि वो वाइब्रेशंस हैं, है ना। अगर किसी ने ज़्यादा चीखा तो वाइब्रेशन तेज़ हो जाती है। क्या मतलब हुआ तेज़ होने का? तेज़ होने का मतलब है कि उसकी एनर्जी ज़्यादा होगी, उसकी वेवलेंथ कम हो जाती है, एनर्जी ज़्यादा हो जाती है। तो ये साउंड भी एक एनर्जी है, है ना। और आ, कोई और भी कोई चीज़ ले लें जो आसानी से इतनी समझ में नहीं आती, वो आप सब उसको आप देखेंगे कि क्या क्या एग्जाम्पल्स हैं उसकी। तो ये सारी बहुत सारी एनर्जीज़ हैं जिसको आप लिस्ट कर सकते हैं। लेकिन मज़े की बात यह है कि इनको सिर्फ दो तरीके की एनर्जी में तकसीम किया जा सकता है। जैसे मैंने आपको पहले बताया, एक पोटेंशियल एनर्जी और एक काइनेटिक एनर्जी। काइनेटिक एनर्जी है जो कि मोशन की वजह से, उसका कितना मूवमेंट है उसकी वजह से, पोटेंशियली पोटेंशियल एनर्जी उसकी पोजीशन की वजह से कि वो यहाँ है या यहाँ है, यहाँ होगी तो एनर्जी ज़्यादा हो जाएगी, यहाँ है तो एनर्जी कम हो जाएगी। तो ये अगर सिर्फ ये दोनों को समझ लेना, न्यूक्लियर एनर्जी भी सब एक तरह की पोटेंशियल एनर्जी है ना, बॉन्ड जो होता है उसके अंदर वो ब्रेक करते हैं न्यूक्लियस के अंदर, तो वो वो सारी चीज़ें potential energy. Chemical energy, chemical energy क्या है? मतलब केमिकल एनर्जी जो कार्बन कार्बन बॉन्ड जो आप जलाते हैं कोयला, उससे क्या हो, क्या होता है? कार्बन कार्बन बॉन्ड है वो ब्रेक करते हैं, तो वो जितनी ब्रेक करने से बॉन्ड से जितनी एनर्जी निकलती है वो सब केमिकल एनर्जी के तौर, तो वो भी एक पोटेंशियल एनर्जी है, ठीक है। कोई चीज़ में मूव नहीं हो रही। तो काइनेटिक एनर्जी जो है ये आ, इसके फॉर्मूला जो है वो half m v square, kinetic energy equal to half m v square. इसमें जो सबसे बड़ी नोट करने वाली बात ये, एक तो फार्मूला है, अब उसको मैंने उसको डेरिवेशन वगैरह तो नहीं दिया आपको, एक डायरेक्टली फार्मूला दे दिया है, लेकिन अगर उस फार्मूलों को आप देखें तो we square है, मास है और फिर वेलोसिटी स्क्वायर है। तो वेलोसिटी स्क्वायर का मतलब क्या हुआ कि वेलोसिटी बढ़ेगी तो काइनेटिक एनर्जी लीनियर नहीं होगी।
अगर एम वी होती तो लीनियर होती, एम वी स्क्वायर है तो इसका मतलब एक्सपोनेंशियली उसको बढ़ना चाहिए। तो इस वजह से kinetic energy equal to half V M V square में वी स्क्वायर का जो टर्म है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो वो अब आप देखें कि अब ये मेरे पास एक और एग्जाम्पल है, ये जो नीचे एग्जाम्पल है ना उल्टे हाथ पे, ये हमारे डेलावेयर में एक तूफ़ान आया था कुछ कुछ दिनों पहले, हवा का तूफ़ान। तो आप देखें कितना सारा डैमेज हो गया। आमतौर पे हवा जो है वो दस पंद्रह मील फी घंटे की तरह चलती है, अगर तूफान में आ जाना है तो वो फिर सत्तर पचहत्तर के से आगे चलती है। तो वो सत्तर अगर पहुंच गई तो उसको टोर्नेडो कहते हैं, टोर्नेडो नंबर वन, वो फिर एक सौ पचास तक की चलती है ये। तो उतनी एनर्जी से फिर काफ़ी सारी डिस्ट्रक्शन हो जाती है। लेकिन वो थोड़ा सा हवा का अगर पचास बीस से चालीस तक के पहुँचे ना तो वो डबल नहीं होता, बल्कि उससे वी स्क्वायर है तो बहुत ज़्यादा उससे बढ़ जाती है। अभी एक एक न्यूमेरिकल एग्जांपल देख लें, छोटा सा है, सिर्फ मैं ये पॉइंट ये दिखाना चाह रहा हूँ कि ज़रा सी वेलोसिटी चेंज करने से कितनी ज़्यादा किनेटिक एनर्जी हो जाती है। तो नीचे वाली एग्जांपल देखें कि ये जो का, कार मूव हो रही है 15 मीटर्स पर सेकंड, वेलोसिटी 15 मीटर्स पर सेकंड है। आप उसको लगाएं हाफ एम वी स्क्वायर में और कैलकुलेट कर लें, 168 किलो जूल्स उसकी किनेटिक एनर्जी है। उसकी रफ्तार को आप डबल कर दें 30 मीटर्स पर सेकंड, डबल सिर्फ दो मल्टीप्लाई किया दो से, आप उसकी किनेटिक एनर्जी देखें 675 किलो जूल्स, 675 किलो, सिर्फ दो दफ़ा डबल करने से वेलोसिटी को आप देखें उसकी जो वो है चेंज है वो तकरीबन पाँच गुना चेंज हो गया, सिर्फ दो दफ़ा करने मल्टीप्लाई करने से पाँच जगह। तो ये एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है किनेटिक एनर्जी के लिए नोट करने की कि ज़रा सी चेंज वेलोसिटी से हो, किनेटिक एनर्जी पे उसके बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है। अब ये ग्रेविटी जो एनर्जी ऑफ पोजीशन जो कि पोटेंशियल एनर्जी, चूँकि पोजीशन की बात करें इस वजह से कभी कभी उसे ग्रेविटेशनल भी कहते हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं कि ग्रेविटी ग्रेविटी उसमें इन्वॉल्व हो। जैसे मैंने आपको बताया कार्बन कार्बन बॉन्ड भी जो है वो भी पोटेंशियल एनर्जी के हिसाब से होता है। तो इसका मतलब ये कि जितना अगर आप किसी चीज़ को उठाएं, वो उठाने में कितना एनर्जी लगी, वो तो ग्रेविटी के अगेंस्ट है ना, तो वो तो बिल्कुल वो है। तो उसका formula F equal to M G है, force equal to M G, M G, G जो है वो gravity, acceleration due to gravity, तो उसमें भी एक वी स्क्वायर लगा हुआ है, लेकिन उसको भूल जाएं, लेकिन एम जी है, राइट। ग्रेविटी ग्रेविटी कांस्टेंट है, तो सिर्फ मास जो है वो चेंज होगा, आगे बढ़ेगा या कम होगा, तो उसके हिसाब से उसके फोर्स जो है वो कम या आगे होती जाएगी। तो वो आ, ये जो है आ, जो चेंज एनर्जी का चेंज है ना, वो एम जी एच, कितना आपने उठाया, एम जी से आपको फोर्स मिल गया और डिस्टेंस से आप मल्टीप्लाई करेंगे तो एनर्जी मिल जाएगी। तो आपने जितना एक फीट उठाया, दो फीट उठाया, उसको अगर आप मल्टीप्लाई करें तो पूरा आप फोर्स पोटेंशियल एनर्जी चेंज उसमें नज़र आ जाएगा। अब ये दो चीज़ें पोटेंशियल एनर्जी किनेटिक एनर्जी ऐसी हैं कि वो एक दूसरे में चेंज होती रहती हैं। अभी एक बहुत बहुत ही अच्छी सी एग्जांपल ये है कि एक पत्थर है जो ऊपर से गिरेगा और ऊपर यहाँ खड़ा हुआ है, अभी पत्थर से भी रुका हुआ है, इसका मतलब ये इसमें सिर्फ पोटेंशियल एनर्जी है क्योंकि चल नहीं रहा ना, तो किनेटिक एनर्जी कोई भी नहीं है। अब यहाँ से अगर गिरेगा तो इसका मतलब ये कि उसकी किनेटिक एनर्जी बढ़ती जाएगी जितना गिरेगा, क्योंकि जैसे ग्रेविटी की वजह से उसमें एक्सेलरेशन हो रहा है। तो वो कहाँ से आ रही है वो किनेटिक एनर्जी? वो जो पोटेंशियल एनर्जी यहाँ थी ना, वो कन्वर्ट हो रही है किनेटिक एनर्जी में। अब ये नीचे आके वो रुका, तो रुकने की वजह से अब रुक गया ना वो, तो इसका मतलब इसमें पोटेंशियल एनर्जी नहीं, जो किनेटिक एनर्जी है वो बिल्कुल नहीं रही। तो वो जो सारी की सारी जो थी ना एनर्जी, पोटेंशियल एनर्जी, वो किनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट होगी। जहाँ पे रुका है वो मैक्सिमम किनेटिक एनर्जी है, लेकिन वो रुक गया, कहाँ गई वो एनर्जी? या तो वो हीट के तौर पे हो गई, या साउंड भी एक एनर्जी है, जब कोई चीज़ गिरती है तो आवाज़ आती है, वो भी एक एनर्जी। वो तमाम, तो एक एनर्जी का दूसरी एनर्जी में चेंज होना, ये ये थर्मोडायनामिक्स है, इसके बारे में एक सेक्शन है जो हम पूरा बताएंगे कि कैसे चेंज होती है, उसके क्या क्या रूल्स क्या हैं उसके चेंज होने के। लेकिन इस वक्त सिर्फ इतना जानना ज़रूरी है कि किनेटिक एनर्जी, पोटेंशियल एनर्जी एक दूसरे में चेंज होती रहती है। ये जैसे पत्थर देखें, अब यहाँ से ये निकलेगा, यहाँ पे सिर्फ पोटेंशियल एनर्जी है एम जी एच। अब ये नीचे गिरा तो सारी किनेटिक एनर्जी मैक्सिमम हो गई, और ये हाफ एम वी स्क्वायर में जस्ट इम्पैक्ट से ज़रा सा पहले उसकी मैक्सिमम किनेटिक एनर्जी, ये कन्वर्जन दोनों का, ठीक है ना। अब जो सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ हमारे लिए वो ये है हीट एनर्जी। हीट एनर्जी, उसकी वजह से हीट एनर्जी एक काइंड ऑफ किनेटिक एनर्जी, क्योंकि जब किसी, किसी चीज़ों को गर्म करते हैं ना तो उसके जो एटॉमिक एटम्स जो हैं वो हिलने शुरू हो जाते हैं, उनके हिलने की वजह से जितनी एनर्जी होती है वो हीट एनर्जी में इस्तेमाल होती है। वो हमारी सारी जो काम होगा, सारा जो काम होगा ना अब यहाँ से आगे जाके, तो वो सारा जो है वो हीट एनर्जी के हिसाब से काम होगा। अब ये देखें आप कैलोरीज, और एक तो खाने पीने की कैलोरीज को देखें, ये आपका एक एग्जांपल दिखाऊं, ये जो है आप चॉकलेट की एग्जांपल। अब उसमें जो कैलोरीज है वो बड़े सी से लिखी होती है, बड़े सी से लिखा का मतलब है कि हज़ार कैलोरी, एक हज़ार कैलोरी। जो साइंटिफिक कैलोरी होती है वो स्मॉल सी से लिखे थे, वो एक कैलोरी होती है। तो इसका फ़र्क जो है वो ज़रा दिमाग में रखना पड़ेगा कि जो फूड कैलोरीज का डिफरेंस क्या है रेगुलर कैलोरीज के हिसाब से।